नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका CP Smart Classes में। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि सोशल मीडिया में इस समय उबाल उठ रहा है और छात्रों में बहुत ही ज़बरदस्त आक्रोश है। पीएम श्री प्रधानमंत्री हमारे मोदी साहब ने मन की बात की, लेकिन वो मन की बात जो है इस बार छात्रों के मन के भड़ास के आगे बौनी हो गई और मन की भड़ास जो है मन की बात पर भारी पड़ गई। बेरोजगारों ने डिजिटल strike की है और वो डिजिटल strike अब बिल्कुल क्रांतिकारी हो चुकी है। और हो भी क्यों ना, जब से आपकी सरकार आई है तब से छात्र सड़कों पर भटक रहे हैं, रोजगार के अवसर आपने कम कर दिए हैं। पकोड़ा तलने की और चौकीदारी का खुमार लोगों के सर से अब उतर गया है। ज़्यादा दिन तक लोगों को इस बहकावे में नहीं रखा जा सकता कि पकोड़ा तलना भी रोजगार है और मैं भी चौकीदार बनकर घूमना भी एक रोजगार है। जो इस समय परीक्षाएं चल रही हैं, चाहे वो सेंट्रल गवर्नमेंट की हो, स्टेट गवर्नमेंट की हो, कहीं पर भी नियुक्ति नहीं हो रही है। अगर सेंट्रल गवर्नमेंट की बात करते हैं तो एसएससी में चयन की प्रक्रिया जो है काफ़ी लंबी हो चुकी है। पदों की संख्या हर साल घटती जा रही है। सरकार आपकी बनने से पहले छः साल पहले जितने पद आते थे सोलह हज़ार पद आते थे सीजीएल में, आज आठ हज़ार पद आ रहे हैं। इसी तरह रेलवे के एनटीपीसी का एग्जाम लीजिए, सवा सौ करोड़ छात्र फॉर्म भरकर बैठे हुए हैं, तैयारी कर रहे हैं, कितने दिन से तैयारी कर रहे हैं, लेकिन आप परीक्षा नहीं करवा रहे हैं। आप रेलवे को पूरा का पूरा प्राइवेटाइजेशन की तरफ ढकेल रहे हैं। पीएसयू की बात करते हैं, बीएसएनएल जैसे पीएसयू को, जो पूरे भारत में इतना बड़ा पी, बी, पीएसयू है, उस पर ताला लगने की नौबत आ रही है। बैंकिंग सेक्टर को प्राइवेट करते जा रहे हैं, रोजगार सारे छीन रहे हैं छात्रों के। जब सब चीज़ प्राइवेट हो जाएगी तो आखिर नौकरी कहाँ करेंगे? जब बैंक ही नहीं रहेंगे, गवर्नमेंट बैंक नहीं रहेंगे, पीएसयू बैंक नहीं रहेंगे, तो कहाँ नौकरी करेंगे? प्राइवेट में एक नौकरी कैसे मिलती है? आपको मालूम है, प्राइवेट में अपने मनपसंद के लोगों को नौकरी मिलती है, वो भी उनका वहाँ पे शोषण होता है। बीपीसीएल और एचएएल जैसे पब्लिक सेक्टर आप बेच रहे हैं। बीपीसीएल और एचएएल जैसे तमाम पब्लिक सेक्टर जो आपको डिविडेंड दे रहे हैं, प्रॉफिट में चल रहे हैं, प्रॉफिट में चलते हुई कंपनी को क्यों बेचा जा रहा है? नवरत्न इनको बोला जाता है, हजारों परिवार की रोजी रोटी इनसे चलती है। नवरत्न मतलब देश के लिए नवरत्न है, किसी ने इनको डेवलप किया था, आप इनको बेच रहे हैं। सारा रिक्रूटमेंट पब्लिक सेक्टर में रुका हुआ है, लाखों लोग पब्लिक सेक्टर पर नौकरी करते हैं और वो सब आज बिक रहा है। रेलवे की कई सर्विसेज को, स्टेशनों को, एयरपोर्ट्स को, उन सब के मैनेजमेंट को प्राइवेट किया जा रहा है। पूरी नौकरी पूरी नौकरी छीनी जा रही है। प्राइवेट सेक्टर से भी नौकरियां ख़त्म की जा रही हैं।
स्टेट लेवल की बात करते हैं तो Uttar Pradesh public service commission ने परीक्षा करवाया, एलटी ग्रेड की परीक्षा करवाते हैं, दो साल से ज्वाइनिंग नहीं थी, छात्र तिल तिल करके मर रहे हैं। दो छात्रों की तो डेथ भी हो गई इसी उम्मीद में कि एक दिन हमारी नौकरी मिलेगी, हम ज्वाइन करेंगे, हम अध्यापक बनेंगे, हम स्कूल में जाके पढ़ाएंगे। बाकी बचे हुए छात्र रोज़ सुबह उठते हैं इसी आस में कि शायद कोई अच्छी न्यूज़ मिले, शायद कोई गुड न्यूज़ मिले, और वो यूट्यूब पे खाली यही सर्च करते हैं कि एलटी ग्रेड लेटेस्ट अपडेट। क्या मिलता है उनको? कुछ नहीं मिलता। रोज़ एक नया बहाना, चीज़ों को लटका के रखना। टीजीटी पीजीटी की बात करते हैं, 2011 की चीज़ें अभी पेंडिंग पड़ी हैं, 2016 की पड़ी हुई हैं। 2016 में आपने कुछ ज्वाइनिंग करवाई, लेकिन चार साल बाद नौकरी मिल रही लोगों को। चार साल तक छात्र अपना खर्चा कैसे चलाते हैं, उनके माता-पिता कैसे उनको पैसे देते हैं, इसका अंदाज़ा नहीं है आपको। बैंकिंग सेक्टर में कोई नौकरी नहीं है, तो छात्रों ने अब डिजिटल strike कर दी है। और जो मन की बात आपने की थी, बीजेपी के यूट्यूब चैनल पे जो वीडियो पड़ा हुआ है, उस पर लोगों ने अपनी भड़ास निकाल दी। दस पंद्रह गुना ज़्यादा डिसलाइक हो गए वीडियो, और सारे वीडियो को खोज खोज के छात्र डिसलाइक कर रहे हैं। सारे यूट्यूब चैनल, एग्जामपुर जैसे बड़े बड़े चैनल डिजिटल strike करवा रहे हैं। डिजिटल strike चल रही है छात्रों की इस समय। पाँच तारीख को प्रोग्राम भी रखा है छात्रों ने। आपने जैसा कहा देश ने आपका साथ दिया, आपने ताली बजवाई, थाली बजवाई, दिया जलवाया, सब कुछ किया, छात्रों ने किया, बेरोजगारों ने किया। अब बेरोजगार उसी भाषा में वही फंडा अपनाएंगे और वो भी ताली थाली का प्रोग्राम उन्होंने बना लिया है। पाँच सितंबर को शाम को पाँच बजकर पाँच मिनट पर सारे बेरोजगार अपने छत पर बालकनी में आएंगे, ताली और थाली पीटेंगे, क्योंकि परेशान हो चुके हैं। शिक्षक दिवस है पाँच सितंबर को, और शिक्षक दिवस के शुभ अवसर पर पीएम द्वारा ही अपनाए गए तरीके का इस्तेमाल करते हुए पूरे देश में छात्र पाँच बजकर पाँच मिनट ताली थाली बजाएं, जिससे कि बेरोजगार युवाओं की आवाज़ सरकार तक पहुंच सके। यह छात्रों का प्रोग्राम है। सोशल मीडिया पर मैसेज वायरल हो रहा है, छात्रों तक ये चीज़ पहुंच रही है। अगर ये चीज़ वास्तव में हो जाती है, ये कार्यक्रम हो जाता है, तो पूरा भारत देश गूंजेगा ताली और थाली से, बेरोजगारों की आवाज़ से, जिसकी आवाज़ को दबाया नहीं जा सकता। रोजगार पाना हर एक नागरिक का कर्तव्य है। रोजगार पाने के लिए छात्र शिक्षा ग्रहण करते हैं और शिक्षा ग्रहण जैसे करते हैं उसी हिसाब से उनको रोजगार मिलता है। लेकिन यहाँ तो बेरोजगारी का आलम ही टूट गया है। अब अब छात्र करें भी तो क्या करें। इसलिए अपने जो मैसेज है उनको ट्रेंड करवा रहे हैं। अब ये मैसेज भी ताली थाली का भी जो है ये भी ट्रेंड होगा। एसएससी के लिए जो मैसेज दिया गया वो भी ट्रेंड होगा। तो अब शांत नहीं रह सकती सरकार, सरकार को इस पर जवाब देना पड़ेगा। एसएससी की कुछ प्रतिक्रियाएँ आने लगी हैं। यूपी ट्रिपल एससी से भी कुछ चीज़ें वहाँ से भी आने वाली हैं, ऐसी न्यूज़ मिल रही है। क्योंकि जो छात्रों की ये जो मुहिम है digital strike, इसका असर तो पड़ना ही पड़ना है और सारे चयन बोर्ड, भर्ती बोर्ड जो है अब उनको एक्टिव होना पड़ेगा। सरकार की जो गलतियाँ हैं उसका एक जीता जागता उदाहरण देखिए, उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के छात्रों का बनाया हुआ ये बैनर उनकी पीड़ा को व्यक्त करता है। मैं भी बेरोजगार लिखा है इन्होंने। मानसिक प्रताड़ना की पराकाष्ठा पहुंच चुकी है। आप परीक्षा करवाते हो, परीक्षा के नियम आप बनाते हो, गलती आप करते हो, कोर्ट में छात्र आपकी वजह से जाते हैं। किसकी गलती है? जब आप एक बार एक कोई गलती होती है दोबारा वो गलती नहीं की जाती है। आप एक बार परीक्षा के पहले कट ऑफ उसमें कम कर देते हो, दूसरी बात आप कट ऑफ डालते ही नहीं हो परीक्षा में, बाद में कट ऑफ लगा देते हो। इस तरह की चीज़ें करके छात्रों को केवल हताश, निराश और बेबस कर रहे हो। छात्र तिल तिल करके मर रहे हैं, रोज़ कोर्ट की सुनवाई में जाते हैं, अपना पैसा खरा बेकार कर रहे हैं। और क्या छात्र आप के इस भर्ती में शिक्षक बनने के लिए अप्लाई किए थे कि वकील बनने के लिए? पता नहीं कितनी धाराएं उनको याद हो गई हैं। कॉज लिस्ट डेली देखते हैं, एडिशनल कॉज लिस्ट क्या होता है, ये इन सब के बारे में जानकारी लेते हैं। कोविड क्या होती है उसके बारे में जानकारी लेते हैं। तो इन सारी चीज़ों में ही छात्र उलझे हुए हैं जो आने वाले भविष्य में आपकी सरकार में शिक्षक बनेंगे। तो उनको पहले ही इतना उलझा दिया जाता है। ग्रामीण विकास अधिकारी की वैकेंसी आपने निकाली, ज्वाइनिंग आपने अभी तक नहीं करवाई, पता नहीं कौन सी इंक्वायरी चल रही है उसके ऊपर। उन्नीस सौ कुछ पद निकाले आपने, रिजल्ट कम लोगों का निकाला, उसके बाद भी उस पर क्या चल रहा क्या नहीं चल रहा कुछ भी क्लियर नहीं कर रहे हैं। एक तो एग्ज़ाम होने, कोई भी एग्ज़ाम आप करवाते हैं, कोई भी एग्ज़ाम होता है उसके अगले दिन न्यूज़पेपर, उसमें जितने लूप होल्स होते हैं, कहीं पेपर आउट है, कहीं नकल है, कहीं सल्वर बैठा हुआ है। क्यों बैठता सल्वर, कैसे बैठ जाते हैं सल्वर? जब आपका सिस्टम चुस्त दुरुस्त रहेगा तो कोई नहीं बैठ पाएगा, कहीं से कोई पेपर लीक नहीं होगा, कोई सल्वर नहीं बैठ पाएगा। तो अब छात्र झुकने वाले नहीं, चुप रहने वाले नहीं, digital strike में डटे रहेंगे, तब तक डटे रहेंगे जब तक उनको कुछ फ्रूटफुल डिसीजन ना मिल जाए, जब तक आयोगों के कान में आवाज़ ना चली जाए, सरकार के कान में आवाज़ ना चली जाए, ये सारे लोग एक्टिव ना हो जाएं, तब तक digital strike जारी रहेगी। और पाँच तारीख को पाँच बजे पाँच तारीख को पाँच बजकर पाँच मिनट पे ताली थाली का प्रोग्राम। अब देखना है छात्र कितना सफल कर पाते हैं। तो दोस्तों ये थी आज की अपडेट। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई अपडेट के साथ। धन्यवाद।